यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है पिच्चानविवा दिन एक बात चीज की जरूरत है सन 1904 में मैंने सबसे पहले व्यक्तिगत रूप से इशो से मुलाकात की मैंने एक बातचीत सुनी थी और इतने वर्षों के बाद भी मुझे यह याद है यह 18 साल उम्र की व्यक्ति द्वारा दिया गया शीरशक था पांच एक बातें चीजें उसकी बाचीत में Bible की एक बात चीज की पांच महतपूर्ण घटनाओं का उलेग था इसमें से हर एक हमारी प्राथमिकताओं के बारे में कहती है इन पांच घटनाओं में से एक घटना हमारे आज के नए नियम के लेखांच में बताई गई है मुझे मार्था से बहुत हमदर्दी है इश्व ने उससे कहा तु बहुत बातों के लिए चिंता करती और घबराती है जीवन में बहुत सी बाते हैं लेकिन इश्व कहते हैं परन्तु एक बात अवश्य मर्यम की प्राथमिकता बिलकुल सही थी बजन सहीता 41 का 7 से 13 उनकी उपस्थिती की प्राथमिकता आप अपने जीवन की चुनौतियों के बीच परमेश्वर की उपस्थिती और उनकी प्रसनता जान सकते हैं दाउद को चिंता और व्याकुलता थी उसके कई शत्रु थे और इश्व की तरह वह कहते हैं मेरा परमित्र जिस पर मैं भरोसा रखता था जो मेरी रोटी खाता था उसने भी मेरे विरुद्ध लात उठाई है साहसी रहें जैसे दाउद के साथ बुराई पर भलाई ने जय पाई थी यहाँ जान लें कि परमेश्वर आपसे प्रसन है दाउद की जबरदस्त अभिलाशा थी कि परमेश्वर उसे सरवदा के लिए अपने सनमुक स्थिर करें इसे अपनी सबसे बड़ी प्राथमिक्ता बनाएं आप इसके लिए ही बनाए गए हैं परमेश्वर की उपस्तिती आपकी सबसे गहरी आवशक्ता को पूरा करती है पिता आज मुझे सभी चुनौतियों और परिशानियों के बीच आपकी उपस्तिती और प्रसनता का आनंद लेने में मेरी मदद कीजिए नयानियम लूका 10 का 25 से 11 के 4 तक इशू की प्राथमिक्ता आपकी प्राथमिक्ताएं क्या है? क्या आप अपने व्यस्त समय में से इशू के लिए कुछ समय निकालने की कोशिश करते हैं या आप उनके साथ अपने संबंद को पहली प्राथमिक्ता देते हैं एक शिक्षित शास्त्री और वकील ने इश्यू एक साधरन व्यक्ती से अनंत जीवन के मार्ग के बारे में बिलियन डॉलर का प्रशन पूछा इश्यू हमें प्रतिक्रिया करने के तरीके का एक उधारन बताते हैं और इसे हम आलफा के छोटे समू की बात्चीत में अपनाने की कोशिश करते हैं वास्तों में इश्यू एक प्रशन पूछते हैं तुम्हें क्या लगता है? वकील सही उत्तर देता है अपने प्रभु परमेश्वर से पूरे हृदय, पूरे प्राण और पूरी शक्ती और पूरे मन से प्रेम करो यहाँ आपकी सबसे पहली प्राथमिक्ता होनी चाहिए आपकी अगली प्राथमिक्ता अपने पड़ावसी से अपने समान प्रेम करने की होनी चाहिए फिर इश्यू एक और प्रशन पूछते हैं जो यहाँ बताता है कि वकील बचाव का उपाय ढून रहे थे वहाँ पड़ासी, परिवार, दोस्त, रिष्टेदार उसी धार्मिक समाज के सदस्यों को समित रूप से जिम्मेदार बनाना चाहते थे इश्यू अन्याय के बारे में एक कहानी द्वारा प्रतिक्रिया करते हैं एक आदमी एक खतरनाक रास्ते पर यरुशलेम से यरिहों तक सत्रह मील लंबे और तीन हजार फूट धलान पर विख्यात रूप से चल रहा था वहाँ सामान और मूल्यवान चीजें ले जा रहा था उस पर अन्याय हुआ डाकूओं ने उसे लूटा उसके कपड़े उतार लिये उसे मार पीट कर और उसे अदमुआ छोड़ कर चले गए उसी मार्ग से धार्मिक लीडर्स जा रहे थे पहले याजक जो शायद यरुशलेम में एक मंदिर में सभा चलाता था फिर एक लेवी इसाईयों की प्रार्थना करने की रीती और संगती का सहायक दोनों ने पीडित को देखा लेकिन उन में से कोई नहीं रुका कम से कम तीन कारण जिसकी वज़से वे और हम इनमें शामिल नहीं होते नमबर एक हम शायद वियस्त हैं शायद वे जल्दी में थे वे उस गतिविधी में शामिल नहीं होना चाहते थे ज्यादा जिसमें समय लगता था नमबर दो, हम खुद को दूशित नहीं करना चाहते, म्रत शरीर को छूने से वे साथ दिनों तक अशुद माने जाते थे, गिनती उन्नीस का ग्यारा, इस दोरान वे मंदिर में प्रवेश नहीं कर सकते थे, लेव्यवस्था 21 का एक, वे मंदिर में अपनी सेवा का मौका गव नमबर तीन, हम जोखिम उठाना नहीं चाहते, अवश्य ही वहां आसपास डाकू थे, वह घात के लिए एक फंदा हो सकता था, सुनने वाले इस कहानी के संभावित नायक की कहानी से दंग रह गए होंगे, इशु ने उनके सबसे कम पसंदिदा व्यक्ति को चुना, सामरी, एक ऐसी जाती थी, जिसे यहुदियों ने सामाजिक, राजनीतिक और धार्मिक रीती से तिरिस्क्रत किया था, यह कहानी एक अलग जाती और धर्म के विक्ति के बारे में है, जो दयालू था, लुका 10-33, सामरी ने व्यावहारिक रूप से सहायता की, इसमें उसका समय, ता कि मैं किसका पड़ोसी बन सकता हूँ, इशु प्रेम की जिम्मेदारी लेकर संपूर्ण और असिमित व्यावहार की सिक्षा देते हैं, इशु सभी बाधाओं को दूर करने के लिए आये हैं, सारी मानव जाती हमारी पड़ोसी है, रानी एलिजबेट ध्विती ने क्रिसमस के एक संदेश में कहा, एक मसीही के रूप में जब इशु मेरे सवाल का जवाब है, मेरा पड़ोसी कौन है, तो इशु द्वारा बताया गया तात्परियस पष्ट है, फिर चाहें वह किसी भी जाती समू या रंग का क्यो ना हो, परन्तु वह उसे देखकर कतरा कर चला गय यह याद ताजा करने वाली अभिव्यक्ती है, हमारे आसपास बहुत से दुखी लोग हैं, जब हम उन्हें देखें तो इशु के द्रिश्टांत में याजक और लेवी के समान उसे छोड़ कर दूसरी तरफ से मत निकलिये, सामरी यातरी को दया आई और उसने उसकी देख और उसने अपना धन दिया, इस कहानी के अंत में इशु कहते हैं, जा तू भी ऐसा ही कर। प्रात्मिक्ता सही थी, वहाँ प्रभू के पावों के पास बैठ कर उसका वचन सुनते थी, उसने जान लिया था, हलांकि चारों तरफ अनेक चिंताएं और व्याकुलता हैं, फिर भी इशु के पावों के पास बैठ कर वचन सुनने से ज़्यादा महतोपुन कुछ नहीं ह यहाँ आपकी पहली प्रात्मिक्ता होनी चाहिए। पुका की अगली कहानी कोई संयोग नहीं है, जब वह अपने शिशियों को सिखाते हैं कि प्रार्थना कैसे की जाए। हम देखते हैं कि ईशु ने स्वयम परमेशुर से प्रार्थना करने के महत्व का उदाहरन दर्शाया है और उनके शिशियों में इसके प्रती दिल्चस्पी पैदा हुई है इसके बाद उनके लिए अगला विशय है प्रभु की प्रार्थना परमेश्वर के साथ असाधारन घनिष्टता के साथ प्रार्थना शुरू होती है जब आप उन्हें पिता कहकर पुकारते हैं लेकिन परमेश्वर के साथ सम्बंद ने आपके बाकी के जीवन को भी प्रभावित करना चाहिए रोज की रोटी के लिए प्रार्थना करें प्रार्थना करें कि परमेश्वर का राजी आए और दूसरों के पापों के बारे में सोचिए जिन्हें आपको शमा करना है या आपको पापों की शमा मांगनी है इशु के साथ सम्बंद बनाने के लिए कई तरीके हैं आप चाहें किसी भी तरीके से करें यहाँ आपकी सबसे पहले प्रात्मिक्ता होनी चाहिए प्रभू आपकी उपस्थिती का आनंद लेने में मेरी मदद कीजिए गिरेहूं को उठाने, तूटेहूं को फिर से स्थापित करने और दुखी लोगों की मदद करने के लिए वह देश दिया और उसके साथ साथ निर्देश भी दिये। परमेश्वर के लोगों के लिए सबसे सौभागी की बात देश का नियम नहीं था, बलकि परमेश्वर का प्रेम था। हम जब भी उनसे प्रार्थना करते हैं, तब प्रभू परमेश्वर हमारे करीब होते हैं। इसके अलावा परमेश्वर के लोगों को जीने के लिए जो निर्देश दिये गए थे और जिसका प्रभाव जब दूसरे देशों पर पड़ेगा उसके बीच एक उद्देश पूर्ण संबंध था परमेश्वर का उद्देश उन्हें अत्यथिक द्रड उधारन बनाने का था जिस परमेश्वर की वे अराधना करते हैं उसके चरित्र और उनके समाज में लागू किये गए सामजिक नियाए दोनों के रूप में दूसरे शब्दों में अच्छे सामरी के उदाहरन का अनुसरन करने से सुसमाचार संबंधी परिणा मिलता है ये नियम परमेश्वर के प्रेम और उनके करीब रहने की इच्छा की अभिव्यक्ती है इसलिए उनसे कहा गया कि तुम अपने विशय में सचेत रहो और अपने बेटों और पोतों को सिखाना ये नियम उन्हें वाचा के संदर्ब में दिये गए थे यहां हमारे लिए परमेश्वर की प्रतिबदता और हमारे लिए उनके प्रेम से शुरू होती है उसी तरह से नये नियम की शुरूआत इश्व की मृत्यू और उनके पुनुरुथान तथा आपके दिलों में पवित्र आत्मा के उन्डेले जाने के द्वारा परमेश्वर की प्रतिबदता से शुरू होती है आपको परमेश्वर की उपस्तिती में स्थाई प्रवेश मिला है इफिसियों 2-18 पिता मुझे आपके करीब रहने में आपकी उपस्तिती में जीने में इशू के पाओं के पास बैठकर वचन को सुनने में और बाहर जाकर उन पर कारी करने में मेरी मदद कीजिए लुका 10, 38 से 42 मुझे मर्यम और मार्ता दोनों से सहानुबूती है आजपास बैठे लोगों के लिए बोजन की तैयारी करने में होने वाली परिशानी को में जानती हूँ जबकि गड़बड़ी होने पर भी दूसरे लोग आत्मीक होकर बैटे रहते हैं और कुछ नहीं करते हैं लेकिन मैंने उस समय का भी अनुबव किया है जब आसपास के लोग काम में लगे रहते थे और मैं एक जगा बैटी रहती थी मैं ब्राइन हूस्टन की एक बातचीत से प्रबावित हुई जिसका शीर्शिक्ता बोज और आराम जीवन में दोनों जरूरी है आज का वचन देखो कौन ऐसी बड़ी जाती है जिसका देवता उसके ऐसे समीप रहता हो जैसा हमारा परमेश्वर यहोवा जबकि हम उसको पुकारते हैं व्यवस्ता विवरन चार का साथ